नमस्कार, आप देख रहे हैं बोल के लब आजाद हैं तेरे, मैं abhisar sharma. दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने uttar pradesh सरकार को कड़ी फटकार लगाई है कि lakhimpur kheere हत्याकांड में, जिसमें मुख्य आरोपी केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा का बेटा मोनू मिश्रा है, जिसकी एफआईआर में गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा का भी नाम है, उस मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट ने कड़ी फटकार लगाई है केंद्र सरकार को। और सबसे दुख की बात यह कि ना अजय मिश्रा, जिसका नाम एफआईआर में है साजिशकर्ताओं में, ना अजय मिश्रा पर कोई कार्रवाई हुई है, ना उन्हें अपने पद से हटाया गया है और ना उन पर कोई कानूनी कार्रवाई की गई है। और सबसे दुख की बात यह दोस्तों कि प्रधानमंत्री narndra modi अब भी खामोश हैं।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा मैं आपको आगे जाके बतलाऊँगा, मगर सबसे पहले दोस्तों मैं बात करना चाहूँगा प्रधानमंत्री narndra modi की खामोशी की। सबसे पहले मैं आपका ध्यान खींचना चाहूँगा भारतीय जनता पार्टी के IT cell, वो जो दो दो रुपए प्रति ट्वीट पर बिकने वाले गुर्गे हैं ना, उस IT cell का जो हेड है अमित मालवीय, उसका बयान। जैसे कि आप जानते हैं कि कल प्रियंका गांधी वाड्रा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया uttar pradesh के अंदर, जिसमें उन्होंने कहा कि हम चुनावों के अंदर 40% टिकट्स महिलाओं को देंगे। इस मुद्दे पर सवाल किया है अमित मालवीय ने। अमित मालवीय का सवाल क्या है? रेप आरोपी कांग्रेस के नेता के बेटे पर बात आई तो प्रियंका गांधी वाड्रा की बोलती बंद, ऐसा होगा विमेन एम्पावरमेंट। मैं आपको बता दूँ दोस्तों, टाइम्स now Navbharat का एक रिपोर्टर प्रियंका गांधी वाड्रा से सवाल पूछता है। मेरा निजी तौर पर मानना है कि आप जब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो आपको हर सवाल का जवाब देना चाहिए। आप यह कहकर नहीं निकल सकते कि यह वक्त उस मुद्दे पर सवाल करने का नहीं है। ये जब प्रेस कॉन्फ्रेंस होता है तो आपको सब मुद्दों पर जवाब देना चाहिए। मगर मैं यहां दो चीजें उठाना चाहता हूं। सबसे पहले, चाहे टाइम्स now हो, चाहे रिपब्लिक भारत हो, चाहे जी news हो, ये वो news चैनल्स हैं दोस्तों जिन्होंने विपक्ष के खिलाफ मानो एक प्रोपेगेंडा शुरू किया हुआ है, मानो इन्हें किसी ने सुपारी दे रखी है कि विपक्षी दलों को टारगेट करना है। ये लोग कभी भी प्रधानमंत्री narndra modi से सवाल नहीं पूछते, ये लोग कभी भी भारतीय जनता पार्टी से सवाल नहीं पूछते। और आज अमित मालवीय से मैं पूछना चाहता हूं, वो अमित मालवीय जिसे कायदे से जेल में होना चाहिए था दोस्तों, अमित मालवीय मेरे एक सवाल का जवाब दो। आज तक पिछले सात सालों में प्रधानमंत्री narndra modi ने किस प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया है? विपक्ष को प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की कोई जरूरत नहीं है। विपक्ष की जवाबदेही एक लोकतंत्र में उतनी नहीं है जितना सत्ताधारी पार्टी की है। मैं पूछना चाहता हूं अमित मालवीय से, अमित मालवीय यह बताओ, अब तक पिछले सात सालों में प्रधानमंत्री narndra modi ने किस प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया कि आज तुम विपक्ष से यह सवाल पूछ रहे हो कि वो लोग इस सवाल का जवाब क्यों नहीं दे रहे? और यह अमित मालवीय कौन है? मैंने अभी अभी कहा इस आदमी को जेल में होना चाहिए। आपको याद होगा दोस्तों, हाथरस कांड, हाथरस में उस गुड़िया के साथ बलात्कार और फिर उसकी हत्या हो जाती है। अमित मालवीय ने उस गुड़िया का वीडियो दिखाया था जिसमें उसका, उसकी शक्ल जाहिर हो रही थी, उसकी पहचान जाहिर हो रही थी, और यह देश के कानून के खिलाफ है, सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देशों के खिलाफ है। मगर uttar pradesh पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की अमित मालवीय के खिलाफ। आज ये लोग जो झूठ बोलते हैं, ये लोग जिन्हें लगता है कि लोकतंत्र के अंदर इनकी कोई जवाबदेही नहीं है, आज ये विपक्ष के नेताओं को टारगेट कर रहे हैं कि ये लोग सवालों का जवाब क्यों नहीं देते। सबसे पहले मेरी ये मांग है कि प्रधानमंत्री narndra modi अजय मिश्रा को गृह राज्य मंत्री पद से बर्खास्त करें। दूसरी बात, भारतीय जनता पार्टी अजय मिश्रा पर कानूनी कार्रवाई करे। uttar pradesh सरकार, uttar pradesh पुलिस क्यों? क्योंकि uttar pradesh पुलिस की एफआईआर में अजय मिश्रा का नाम है, जिसमें uttar pradesh पुलिस ने इस एफआईआर में कहा है, जो इस वक्त आपकी स्क्रीन पर है, कि किसानों की हत्या की साजिश में अजय मिश्रा भी शामिल था अपने बेटे के साथ। जब खुद uttar pradesh पुलिस कह रही कि साजिश में शामिल है अजय मिश्रा, तो प्रधानमंत्री narndra modi किस बात के लिए खामोश हैं? किस बात के लिए उन्हें पद से नहीं हटाया जा रहा है? मैं आपको बताता हूं क्यों। वो इसलिए दोस्तों क्योंकि इनके पास इनका पूरा मीडिया है। वो इसलिए दोस्तों क्योंकि आप इस देश की जनता, आपकी याददाश्त जो है वो कमजोर है, कुछ दिनों बाद सब भूल जाएंगे और वो आप देख भी रहे होंगे, क्योंकि news चैनल्स में, अखबारों में अजय मिश्रा और लखीमपुर खीरी कांड की तो चर्चा ही नहीं हो रही है। वो चर्चा गायब है। चर्चा किस बात की हो रही है? चर्चा हो रही है जिसमें आर्यन खान को निशाने पर लाया जा रहा है। चर्चा हो रही है बांग्लादेश में हिंदुओं के साथ अत्याचार। चर्चा हो रही है कश्मीर में हिंदुओं और सिखों के साथ अत्याचार। हालांकि उसमें भी सवाल कुछ और होने चाहिए, मगर वो किसी और दिन। आज यह सवाल पूछना लाजमी है कि अजय मिश्रा को मोदी सरकार आखिर क्यों बचा रही है। अब मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों कि सुप्रीम कोर्ट ने आज किस तरह से फटकार लगाई। आपके स्क्रीन पर waited till 1 AM, Supreme Court to Uttar Pradesh on Lakhimpur violence report. खबर क्या कहती है पढ़ के सुनाना चाहता हूं, फिर मैं इसका हिंदी में अनुवाद करूंगा। The Supreme Court today rebuked the Uttar Pradesh government for what it calls its last minute submission of a report on Lakhimpur Kheri violence in which 8 people, including 4 farmers, were killed. We waited till 1 a.m. last night that we will get material. Chief Justice N V Ramana ने कहा uttar pradesh सरकार से कि हमने रात 1 बजे तक इंतजार किया और uttar pradesh सरकार रिपोर्ट के साथ हाजिर नहीं हुई। मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों किस तरह से कड़ी फटकार लगाई है आपके सामने। यह खबर लाइव लॉ की, यह क्या खबर कहती है आपके स्क्रीन पर।
Lakhimpur Kheri case, we get the impression that you are dragging your feet. Supreme Court to Uttar Pradesh police. Supreme Court क्या कह रही है uttar pradesh पुलिस से कि लखीमपुर खीरी हत्याकांड में आप लोग ढिलाई बरत रहे हैं, आप लोग घसीट रहे हैं मामले को। ये मेरे शब्द नहीं है दोस्तों, ये शब्द हैं सुप्रीम कोर्ट के। अब सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है, इस कड़ी को जोड़िए मोदी सरकार की निष्क्रियता को लेकर। मोदी सरकार जिस तरह से अजय मिश्रा पर कोई एक्शन नहीं ले रही है, दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट uttar pradesh पुलिस को फटकार लगा रही है कि आप लखीमपुर खीरी हत्याकांड में ढिलाई बरत रहे हैं, मामले को घसीट रहे हैं। मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा। सुप्रीम कोर्ट ने आज कहा, the Supreme Court on Wednesday observed that it was getting the impression that the Uttar Pradesh police was dragging its feet in its investigation into the Lakhimpur Kheri violence of October 3, which claimed the lives of 8 people, 4 of them farmer protesters. Monu Mishra को तो गिरफ्तार कर लिया गया है, मगर उसके पिता का क्या? दोस्तों, आज जो मैंने आपको तमाम बातें बताई, देखिए कई बार क्या होता है, कुछ मुद्दों पर आपकी अपनी राय होती है, और मेरी, आप जानते हैं, किसानों के मुद्दे पर, मानवाधिकार के मुद्दे पर, सेक्युलरिज्म के मुद्दे पर, और खासकर जब इस देश के कमजोरों पर अत्याचार होता है उस पर एक बहुत ही स्ट्रांग, एक बहुत ही कड़ी राय होती है। मगर यहां क्या हो रहा है मुझे आप बताइए ना। सुप्रीम कोर्ट यहां पर साफ तौर पर कह रहा है कि हम इंतजार कर रहे हैं और आप हमें रिपोर्ट नहीं दे रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट साफ तौर पर कह रहा है इस मामले को आप घसीट रहे हैं। मैंने आपको कार्यक्रम में क्या कहा था कि बाकायदा एक साजिश चल रही है, लखीमपुर खीरी हत्याकांड को किसी तरह से टाल दिया जाए, किसी तरह से उस मामले को दबा दिया जाए। यही वजह है कि अजय मिश्रा पर कोई एक्शन नहीं हुआ, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री। यही वजह है दोस्तों कि अब तक इस तरह से फटकार लगाई जा रही है और कुछ और साजिश की परतें जिसकी तरफ आपका ध्यान नहीं जा रहा है। मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट इस तस्वीर में देखिए, देश के कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर के साथ निहंग बाबा की मुलाकात हो रही है और दैनिक ट्रिब्यून की इस खबर के मुताबिक भारतीय जनता पार्टी सरकार ने सिंघू बॉर्डर खाली करने के लिए उन्हें 10 लाख रुपए की पेशकश की। एक तरफ निहंग बाबा का यह दावा कि 10 लाख रुपए की पेशकश की भारतीय जनता पार्टी सरकार ने। अब इस चेहरे पर गौर कीजिए, लखबीर सिंह, जिसे मौत के घाट उतार दिया निहंगों ने। लखबीर सिंह का परिवार, और जैसे ही आप उनके घर जाते हैं तो आपको पता चलता है कि उनके घर के अंदर गुरु गोबिंद सिंह की बेतहाशा तस्वीरें हैं। उनका परिवार कहता है कि वो आज तक सिंघू बॉर्डर नहीं गए, किसान जो प्रदर्शन कर रहे थे उनसे उनका कोई लेना देना नहीं था।
मगर फिर अचानक यह आदमी सिंघू बॉर्डर पहुँच जाता है। वहाँ पर उस पर आरोप लगता है गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी पर। निहंग उसे मौत के घाट उतार देते हैं। मगर यह आदमी वहाँ पहुँचता क्यों है? वो आदमी जिसका कोई लेना देना नहीं है किसानों के साथ। और यह आदमी खुद धार्मिक आदमी है। अब इन तमाम तारों को जोड़िए। निहंग बाबा, दैनिक ट्रिब्यून की एक खबर, इसमें निहंग बाबा यह दावा कर रहे हैं कि मुझे 10 लाख रुपए की पेशकश की गई। दूसरी तरफ निहंगों को भड़काया गया गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी करके, उसकी बेइज्जती, उसकी तौहीन करके। निहंग भड़क गए, जो मेरे हिसाब से गलत है। मैंने पहले भी कहा है और आज फिर कहूँगा दोस्तों, यह देश लोकतंत्र के हिसाब से चलेगा, चाहे लखबीर हो या कमलेश तिवारी। वो कमलेश तिवारी जिस पर आरोप था हजरत मोहम्मद साहब की तौहीन करने का और उसे भी मौत के घाट उतार दिया गया था। इस देश में किसी भी मामले में सजा देश के कानून के हिसाब से ही मिलेगी। मगर मैं फिर कुछ और कह रहा हूँ दोस्तों, जिन निहंगों ने लखबीर सिंह को मौत के घाट उतार दिया, क्या उन्होंने कभी यह सोचा कि लखबीर वहाँ आया क्यों था? उसे तो आपने मौत के घाट उतार दिए, मगर वो जो तार था, वो जो लिंक था लखबीर का किसी अदृश्य ताकत के साथ, वो तो खत्म हो गया ना। लखबीर का आखिर किस इनविजिबल पावर के साथ ताल्लुकात थे? क्या लखबीर को किसी ने कहा था वहाँ जाकर गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी करना? आपको समझना पड़ेगा दोस्तों कि केंद्र सरकार या वो अदृश्य ताकतें किस तरह से मामले को दबा रही हैं। सुप्रीम कोर्ट के सामने इन्हें सुप्रीम कोर्ट की परवाह नहीं है, सुप्रीम कोर्ट की तौहीन करने को तैयार हैं, ये लोग मामले को घसीट रहे हैं। मेरे शब्द नहीं है, सुप्रीम कोर्ट के शब्द हैं। सुप्रीम कोर्ट कह रहा है हम 1 बजे तक इंतजार कर रहे हैं रिपोर्ट का, आपने अभी तक रिपोर्ट नहीं दी। ये मेरे शब्द नहीं है, सुप्रीम कोर्ट के हैं। अब तक अजय मिश्रा पर कोई कार्रवाई नहीं हुई, उसे पद से नहीं हटाया गया, उस पर कानूनी कार्रवाई नहीं की गई। ये मेरे शब्द नहीं है, ये uttar pradesh पुलिस की एफआईआर में है कि वो साजिशकर्ताओं में शामिल है। अब मुझे बताइए ये सब क्या हो रहा है? आपको यह समझना होगा दोस्तों कि इस सत्ताधारी पार्टी की सोच बहुत आगे की है। इनके पास पूरी ताकत है, तमाम एजेंसीज इनके हाथ में है, ईडी, इनकम टैक्स, सीबीआई। इनके पास मीडिया है, इनके पास सोच है जहाँ ये बैठ के इस तरह की प्लानिंग करते हैं। और फिर भारतीय जनता पार्टी प्रियंका गांधी वाड्रा से सवाल पूछता है कि आप इस सवाल का जवाब क्यों नहीं दे रही? अरे इतने सारे सवाल आज मैंने इस कार्यक्रम में आपके सामने किए, इन सवालों का जवाब कौन देगा भाई? बोलो अमित मालवीय।
या फिर सिर्फ अपने ट्विटर हैंडल के जरिए भ्रामक और झूठी खबरें फैलाओगे? कई बार पकड़े गए हो तुम। या फिर किसी बलात्कार पीड़िता का इस तरह से तुम तौहीन करोगे सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देशों की धज्जियां उड़ाकर? यकीनन दोस्तों, इस देश का लोकतंत्र एक संकट में है। मुद्दा यह नहीं कि जो लोग सवाल उठाते हैं उन पर कार्रवाई होती है, मुद्दा यह है कि सरकार पर्दे के पीछे जो चतुराई दिखाती है, जो खेल खेलती है, और इन तमाम चीजों का ध्यान किसी की तरफ नहीं जाता, और जाता भी है तो आधे लोग तो वो मुद्दों को इसलिए नहीं उठाते हैं क्योंकि वो डरे हुए हैं, और आधे लोगों पर इस सरकार का नियंत्रण है। मगर हमारे कार्यक्रम का क्या नाम है दोस्तों? बोल के लब आजाद हैं तेरे। हम ये मुद्दे आपके सामने हमेशा लाते रहेंगे और उससे पीछे नहीं हटने वाले हैं। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।